दीपा वली 31 अक्रूबर की है या 1 नवंबर की बहुती असमंजस की इस्तिती बनी हुई है दीपा वली का त्योहार अमावस्य आतिति को मनाया जाता है और लक्ष्मी जी का पूजन मद्रात्री को किया जाता है दीपा वली में गडेशी और लक्ष्मी जी का पूजन परदोर्श काल से शुरू होकर मदेर रात्री तक किया जा सकता है दीपा वली का तिवहार परदोर्श काल से ही शुरू हो जाता है अब देखना ये है कि अमावस्यातिती की शुरूआत कितने बज़े से हो रही है अमावस्यातिती की शुरूआत 31 अप्रूबर को दो पहर 3 बज के 54 मिनट से शुरू होकर एक नवंबर को शाम 6 बज कर 16 मिनट तक रहेगी यदि आप एक नवंबर को दीपावली बनाते हैं तो केवल अमावस्यातिती 6 बज कर 16 मिनट तक ही रहेगी उसके बाद पढ़वा यानि पढ़ती पढ़ता तिती शुरू हो जाएगी अब बात ये सामने आती है कि दीपावली का त्युहार अमावस्यातिती को ही मनाया जाता है परती पदा तिती को अमावस्यातिती को अमावस्यातिती को ही मनाया जाता अब ऐसे में दीपावली का त्युहार 31 अक्टूबर को मनाना ही अति उत्तम रहेगा क्योंकि 31 अक्ट्रूबर को मावस्यतिती पूर्ण रूप से रहेगी आप परदोशकाल से शुरू करकर पूरी रात्री तक लक्षमी पूजन कर सकते हैं वैसे आपका अपनम्मत है कि आप 31 अक्ट्रूबर को दीपावली मनाएंगे या एक या एक नुमबर को यह आपके उपर निर्वर करता है हमारे विचार से तो दीपावली कत्युहार 31 अक्ट्रूबर को मनाना शुब रहेगा धन्यवाद